नमस्ते दोस्तों, फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो आज की कविता जो हम पढ़ने वाले हैं वो है सच हम नहीं सच तुम नहीं, जो कि कवि जगदीश गुप्त जी द्वारा लिखी गई है। यहाँ पे कवि जो है वो बताते हैं कि जो हम जीवन में सच्चाई समझते हैं वो बिल्कुल वैसी नहीं होती है, सच्चाई कुछ अलग ही होती है। यहाँ पे सच का क्या मतलब होता है? सच का मतलब होता है कि जो हम मानते हैं, जो जिस बात को हम मानते हैं उसी को हम सच अपना लेते हैं। और यहाँ पे कवि बोलना चाहते हैं कि जो हम मानते हैं या फिर जो हमें दूसरे बोलते हैं कि यही सच है, वो सच नहीं होता है। और जीवन की सच्चाई को समझाते हुए और कभी हमें अपने जीवन में हार नहीं मानने की बात कह, कहते हुए जगदीश गुप्त जी ये कविता लिखते हैं। तो आइए हम पढ़ते हैं और इस कविता को समझने की कोशिश करते हैं। सच हम नहीं सच तुम नहीं, सच है सतत संघर्ष ही। संघर्ष से हटकर जिए तो क्या जिए हम या कि तुम। जो नत हुआ वह मृत हुआ, ज्यो वृंत से झरकर कुसुम। जो पंथ भूल कर रुका नहीं, जो हार देखकर झुका नहीं। जिसने मरण को भी लिया हो जीत, है जीवन वही। तो यहाँ पे कवि ने जीवन की सच्चाई को बताते हुए बोला है कि जो हम सच समझते हैं वो वास्तव में सच होता नहीं है। ना तुम्हारा सच सच होता है, ना मेरा सच वास्तव में सच होता है। असली सच तो सिर्फ निरंतर संघर्ष में होता है और जो व्यक्ति संघर्षों के आगे झुक जाता है उसे मृत ही समझना चाहिए, क्योंकि वो ठीक उसी प्रकार होता है जैसे एक डाली या फिर एक फूल टूट कर नीचे गिर गया हो और उसके जीवन में कुछ शेष नहीं बचता है। क्योंकि जब एक डाली या फिर एक फूल नीचे गिर जाता है पेड़ से टूटकर या फिर उसको निकाला जाता है पेड़ से, तो फिर वो कुछ समय के लिए तो वो हरा भरा रहता है, पर उसके बाद में थोड़े समय बाद वो मुरझा जाता है। ठीक वैसी ही स्थिति बिना संघर्ष किए हुए मनुष्य की होती है। जो लोग अपने लक्ष्य को कभी भूलते नहीं हैं और जो कभी हार को देखकर उसके आगे झुका नहीं करते, सिर्फ ऐसे लोग ही मृत्यु को भी जीत लेते हैं और उनका ही जीवन श्रेष्ठ है करके यहाँ पे कवि बोल रहे हैं कि हमें निरंतर संघर्ष करते रहना चाहिए और कभी हार नहीं माननी चाहिए। अभी अगली पंक्तियाँ पढ़ते हैं। ऐसा करो जिससे ना प्राणों में कहीं जड़ता रहे, जो है जहाँ चुपचाप अपने आप से लड़ता रहे। जो भी परिस्थितियाँ मिले, कांटे छुबे कलियाँ खिले, टूटे नहीं इंसान, बस संदेश यौवन का यही, सच हम नहीं सच तुम नहीं।
तो यहाँ पे कवि कहते हैं कि जो हमारे जीवन में गति है, गति का मतलब कंटिन्यूटी या फिर बैलेंस है, वो बना रहना चाहिए और हमारे प्राणों में कभी जड़ता नहीं आनी चाहिए। मतलब कभी भी कोई भी रुकावट नहीं आनी चाहिए। अगर एक व्यक्ति को अकेले भी संघर्ष करना पड़े तो उसे वो भी करना चाहिए और अपनी पूरी मेहनत से एक मंजिल को हासिल करना चाहिए। जैसी भी परिस्थिति हो उसे उसका सामना करना है। जीवन में कांटे मिले या फिर कलियाँ खिले, इसका अर्थ है कि चाहे हमारे जीवन में सुख आए या फिर दुख आए, इंसान को संघर्षों से हार नहीं माननी चाहिए और उसको अपने जीवन में आगे बढ़ते रहना चाहिए बिना किसी रुकावट के। यही एक जीवन का संदेश है। आगे बढ़ते हैं। हमने रचा आओ हम ही अब तोड़ दे इस प्यार को, यह क्या मिलन मिलना वही जो मोड़ दे मझदार को। जो साथ फूलों के चले, जो ढाल पाते ही ढले, यह जिंदगी क्या जिंदगी जो सिर्फ पानी सी बही, सच हम नहीं सच तुम नहीं। इस पंक्तियों में कवि एक संबंध के बारे में बात कर रहे हैं जो हमने प्यार से बनाया है, चाहे वो संबंध भाई भाई का हो, भाई बहन का हो, माता पिता का हो या फिर दोस्ती ही क्यों ना हो। वो एक संबंध के बारे में बात कर रहे हैं कि जो हमने प्यार से इस संबंध को बनाया है, आओ अब हम इसे तोड़ देते हैं, क्योंकि ऐसे मिलन का या फिर ऐसे संबंध का कोई अर्थ नहीं है जो हमारे संघर्ष में हमारा साथ ना दे। संघर्ष का मतलब होता है स्ट्रगल, और यहाँ पे कवि बोल रहे हैं कि जो हमारे संघर्ष में जो रिश्ता हमें हमारे साथ खड़ा ना हो उसको हमें तोड़ देना चाहिए, क्योंकि असली मिलन वही होता है जो मझदार अर्थात संघर्ष में भी साथ खड़ा रहे। और कवि ऐसे लोगों पर टिप्पणी करते हैं जो हमारे अच्छे दिनों में हमारे साथ रहते हैं, हमारे साथ चलते हैं और जैसे ही हमारे बुरे दिन आते हैं तो हमारा साथ छोड़ देते हैं। तो यहाँ पे हम एक लाइन देख सकते हैं, जो साथ फूलों के चले। इस फूलों का मतलब होता है अच्छे दिन और ढाल पाते ही ढले, मतलब जब बुरे दिन आते हैं तो वो हमारा साथ छोड़ देते हैं। तो, तो कवि यहाँ बोल रहे हैं कि ऐसे लोगों से हमें संबंध तोड़ देना चाहिए, इसी में हमारी अच्छाई है, क्योंकि ऐसे लोगों के साथ जीकर हमारा कोई फायदा नहीं होने वाला है और ना ही वो हमारा साथ देंगे। तो यहाँ पे उन लोगों से हमें दूर ही रहना चाहिए और हमें ऐसे लोगों के साथ जीना चाहिए जो हमारे अच्छे और बुरे दिनों में दोनों दिन में हमारे साथ खड़े रहे और हमारे संघर्ष में भी हमारा साथ दे। कवि यह भी कहते हैं कि ऐसी ज़िंदगी का भी कोई अर्थ नहीं है जो सिर्फ पानी सी बहती रहती है और जहाँ हमें सही और गलत का पता ही नहीं हो और जिसका हमें कोई भी ध्येय मतलब जिसकी हमें कोई समझ ही ना हो, ऐसी ज़िंदगी का कोई मूल्य नहीं होता है। तो हमारी अगली पंक्तियाँ पढ़ते हैं।
अपने हृदय का सत्य अपने आप हमको खोजना, अपने नयन का नीर अपने आप हमको पोंछना। आकाश सुख देगा नहीं, धरती पसीजी है कहीं। है एक राही को भटक कर ही दिशा मिलती रही, सच हम नहीं, सच तुम नहीं। यहाँ पे कवि कहते हैं कि हमारे जीवन का जो सत्य है, जो सच है, वो हमें खुद ही ढूंढना होगा और हमें स्वयं ही अपने आँखों के आंसुओं को पोंछना पड़ेगा। कोई दूसरा आके हमारे आंसुओं को नहीं पोंछने वाला है। अर्थात हमारे जो अपने दुख है, जो तकलीफ़ें है, उसका निदान हमें स्वयं ही करना होगा, उसका सोल्यूशन हमें खुद ही ढूंढना होगा। और यदि कोई बैठा हुआ है कि कोई दिव्य शक्ति होगी और उससे चमत्कार हो जाएगा और हमारे सारे दुख समाप्त हो जाएँगे, तो ऐसा कभी नहीं होने वाला है। क्योंकि बहुत सारे ऐसे इंसान होते हैं जो आकाश की तरफ़ देखता है और भगवान से मन्नत माँगता है कि हमारे सारे संकट, हमारे सारे दुख है वो दूर कर दो। तो वैसा कभी होता नहीं है, वो हमारा सिर्फ़ एक भ्रम होता है। मनुष्य को एक बात का ध्यान रखना चाहिए कि एक राही को भटकने के बाद ही दिशा मिलती है। इसका मतलब ये होता है कि एक इंसान को गलतियों से ही उसको पता चलता है कि वो कहाँ गलत है और कहाँ सही है। तो गलतियाँ करने से हमें डरना नहीं है, सिर्फ़ हमें इस बात का ख्याल रखना है कि उस गलतियों से किसी दूसरे का नुकसान ना हो और उसको हमें सही करके संघर्ष करते रहना चाहिए जब तक हमें एक दिशा ना मिल जाए अपने मंजिल तक। तो यहाँ पे कवि कहते हैं कि एक भटकते हुए राही को संघर्ष करके ही उसकी दिशा मिलती है, अर्थात संघर्ष करने के बाद ही एक व्यक्ति को सफलता भी मिलती है। तो अभी आइए हमारी आखिरी पंक्तियाँ पढ़ लेते हैं। बेकार है मुस्कान से ढकना हृदय की खिन्नता, आदर्श हो सकती नहीं तन और मन की भिन्नता। जब तक बांधी है चेतना, जब तक प्रणय दुख से घना, तब तक ना मानूँगा कभी इस राह को ही मैं सही। सच हम नहीं, सच तुम नहीं। तो यहाँ पे कवि कहते हैं कि अगर हमारे हृदय में दुख हो तो उसको ऊपर से मुस्कान से ढकना उचित नहीं होता है, वो सही नहीं होता है। हमारे जीवन में ऐसे कई बार पल आते हैं जहाँ पे हमें दुख लगता है अपने मन में, पर फिर भी हम उसको अब एक मुस्कान से छुपा लेते हैं, क्योंकि हमें लगता है कि अगर हम अपना दुख सामने वाले किसी इंसान को सुनाएँगे तो उससे उनको ठेस पहुँच सकती है। तो कवि यहाँ पे बोल रहे हैं कि वैसा करना सही नहीं होता है। अगर हमारे मन में दुख हो और उसको हम मुस्कान से ढक रहे हैं तो वो गलत होता है। और ये व्यर्थ है कि अगर हमारा मन दुखी है और हम बाहर से दुख को ना बताएँ और बस नकली मुस्कान से हम खुश है करके उसका नाटक कर रहे हैं, तो ये सही बात नहीं है।
जैसे कि हमने इंग्लिश में तो कई बार सुना है कि don't give me plastic smile. तो प्लास्टिक स्माइल का मतलब क्या होता है कि हम दुखी है फिर भी हम ऊपर से ऐसा दिखा रहे हैं कि जैसे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, हम बहुत खुश हैं, तो उसे ही प्लास्टिक स्माइल कहते हैं। तो कवि बोल रहे हैं प्लास्टिक वाली स्माइल अपने चेहरे पे रखना दुखी होकर भी वो गलत होता है। और कवि कहते हैं कि हमें दोहे व्यक्ति के साथ नहीं रहना चाहिए, जिसे हम पसंद ना करते हों, ऐसे व्यक्ति के साथ रहने से हमें सिर्फ दुख का भोग होगा और कभी हम उसके साथ सुखी नहीं रह सकते हैं। वो ये भी कहते हैं कि जब तक हमारे मन में चेतना है तभी तक हमें प्रणय के दुख की अनुभूति होती है। इसका मतलब ये है कि जब तक हमारा माइंड कॉन्शियस है, हमें सही गलत का पता है, तभी तक हमें पता, तभी हमें पता चल सकता है कि हमें दुख हो रहा है। और इस कॉन्शियसनेस को हमें खोना नहीं चाहिए और इसमें हमें भावुक नहीं होना चाहिए कि अगर हम हमारे दुख को सामने वाले व्यक्ति के साथ व्यक्त करेंगे या फिर उनको बोलेंगे, बताने की कोशिश करेंगे तो वो उनको बुरा लग सकता है। ऐसे इस मामले में हमें भावुक होने की कोई ज़रूरत नहीं होती है क्योंकि वो उसको सही नहीं मानते हैं। जो सच है वो ना तुम्हारा है ना मेरा है, जो सच है वो जो हमारे सामने होता है वही होता है। और ये कहते हैं कि जिस इंसान के साथ हमें खुशी मिले उन्हीं के साथ रहना चाहिए, क्योंकि जब एक इंसान हमारे संघर्ष में हमारे साथ खड़ा रहता है तभी हम उसके साथ खुश रह सकते हैं। और जो इंसान हमारे संघर्ष में, हमारे मुसीबत के समय में हमारे साथ ना खड़ा हो, उनके साथ रहकर हमें सिर्फ दुख मिलता है। उस दुख को झेल कर भी अगर हम उसको झूठी मुस्कान के साथ उसके साथ रह, रह रहे हैं तो वो गलत माना गया है। और वो बोलते हैं कि हमारे जीवन में हमें ऐसा कभी नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो सच होता है वो वास्तविक सच होता है। जो तुम समझते हो ना वो सच होता है, जो हम समझते हैं ना वो सच होता है। और सच्चाई इसी में है कि हम संघर्ष करते रहें और कभी हमारे जीवन में हार ना माने। यहाँ पे हम एक पिक्चर देख सकते हैं जहाँ पे एक व्यक्ति संघर्ष कर रहा है और उसका साथ देने के लिए यहाँ पे सभी लोग खड़े हुए हैं। तो जीवन में भी हमें उन्हीं व्यक्तियों के साथ रहना चाहिए जो हमारे संघर्ष में हमारा साथ कभी ना छोड़े और हमें जीतने की प्रेरणा देते रहे। केवल उन्हीं व्यक्तियों के साथ रहो जो आपके संघर्ष में आपके साथ ढाल की तरह बने रहे और आपका साथ कभी ना छोड़े, क्योंकि तभी आप जीत सकते हो और अपने जीवन में खुश रह सकते हो। यहाँ पे मैं अपनी कविता ख़त्म करती हूँ। मैं आशा करती हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। हम मिलेंगे आपको हमारी अगली वीडियो में। तब तक सबका साथ देते रहिए और शुभ चिंतकों के साथ खुश रहिए।